बागपत जिले से आ रही है बड़ी खबर। बागपत के बढ़ौत कोतवाली क्षेत्र के बावली गांव में उस समय हड़कंप मच गया जब दिन निकलते ही दो बाइक सवार बदमाशों ने 70 वर्षीय महिला की गोली मारकर हत्या कर दी। महिला की हत्या से आसपास के इलाकों में हड़कंप मच गया। आरोपी बदमाश वारदात को अंजाम देकर मौके से फरार हो गए। सूचना पर पहुंची पुलिस मामले की तस्दीक में जुट गई है। बता दें कि मामला बढ़ौत कोतवाली क्षेत्र के बावली गांव का है, जहां दिन निकलते ही बाइक सवार दो बदमाशों ने हत्या की वारदात को अंजाम दिया और मौके से फरार हो गए। मृतक महिला का नाम राजेश पत्नी चरण सिंह बताया गया है, जो गांव के ही परचून की दुकान चलाती थी। हत्या की इस वारदात के पीछे जमीनी रंजिश बताई जा रही है। 70 वर्षीय महिला की हुई दर्दनाक हत्या से इलाके में हड़कंप मच गया। मृतक महिला के बेटे ने गांव के ही रहने वाले कपिल पर हत्या का आरोप लगाया है। बताया जा रहा है कि आरोपी कपिल ने एक दिन पहले ही महिला को धमकी भी दी थी। दिन दहाड़े हुई हत्या की वारदात के बाद सूचना पर पहुंची पुलिस मामले की तस्दीक में जुट गई है। वहीं महिला की हत्या के से परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। पुलिस ने फिलहाल महिला के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और आरोपी की तलाश में जुट गई है। वहीं सीएमओ बढ़ौत रामानंद कुशवाहा का कहना है कि जल्द ही आरोपी को गिरफ्तार कर घटना का खुलासा कर दिया जाएगा।
क्या नाम है सतेंद्र जी?
सत्येंद्र जी।
ये जो मर्डर हुआ है
हाँ जी, ये हमारी माँ है जी। ऐसे ऐसे इनको गोली लगी, दुकान में थी। हमें पड़ोसी ने आकर बताया जी। हमारी माँ ने एक दिन पहले मुझे बताया था कि किसी ने इन्हें धमकी दी थी, बोले ऐसे ऐसे बढ़िया नहीं किया, जो हमारे बीच में पड़ेगा हम उनको देख लेंगे, गोली मार देंगे, ऐसे ऐसे कहा था।
तो धमकी देने वाला क्या नाम है?
कपिल जी।
तो कहाँ का रहने वाला है?
बावली का जी।
तो इसके नाम दर्ज कराई है?
हाँ जी, दर्ज कराई।
एक राजेश देवी नाम की महिला है, करीब उम्र उसकी 65 साल है और ये बावली गांव की रहने वाली है। ये अपने परचून की दुकान चलाती थी। दुकान पर सुबह बैठी थी तो 8 साढ़े 8 बजे दो बदमाशों ने जो बाइक से थे इनको गोली मारकर निकल गए। इनके परिजन इनके CHC Baraut में लाए थे, जहां डॉक्टर्स ने इनको मृत घोषित कर दिया और शव को पंचायतनामा भर करके पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। इनके परिजन तहरीर दे रहे हैं, मुकदमा लिखा जा रहा है और अभियुक्तों को ट्रेस करने का प्रयास किया जा रहा है।
कोई नाम दे दो वगैरह क्या है?
अभी तो तहरीर लिख रहे हैं लोग, तहरीर जैसा देते हैं उसके अनुसार कार्रवाई करेंगे।
Thank you.